कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। जय श्री राधे। राधा रानी आप सब पर कृपा बरसाती रहे। प्रिय मित्रों, हमको हमारे चैनल पर बहुत सारे सवाल मिलते हैं और एक ऐसा ही सवाल जो काफ़ी लोगों ने पूछा है कि एकादशी पर किन पांच वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए। आज हम उसका जवाब देंगे। सनातन धर्म में वैष्णव लोगों के लिए एकादशी का जो व्रत है वो परम कल्याणकारी व्रत है। हर महीने दो एकादशी के व्रत होते हैं, साल में 24 होते हैं। जब अधिक मास आता है तब इनकी संख्या 26 हो जाती है। एकादशी व्रत सभी मनोरथों को पूर्ण करने वाला है। एकादशी व्रत मोक्ष प्राप्ति कराने वाला है। तो एकादशी व्रत में क्या सेवन करना चाहिए, क्या नहीं सेवन करना चाहिए। एकादशी के व्रत के दौरान वो विशेष पांच चीजें हैं जिनका सेवन जो व्रत करते हैं उनको तो करना ही नहीं है, लेकिन जो व्रत भी नहीं करते, वैष्णव जन है, उनको भी नहीं करना चाहिए। तो पहली क्या चीज है, एकादशी के दिन चावल का सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन चावल का सेवन इसलिए नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे एक पौराणिक कथा जुड़ी है। मेधा ऋषि थे, उनको मां भगवती के ताप से शरीर छोड़ना पड़ा। उनका जो शरीर का अंश था वो पृथ्वी में समा गया। जिस दिन उन्होंने अपना शरीर छोड़ा उस दिन एकादशी तिथि थी। कालांतर में उस धरा से चावल और जौ की उत्पत्ति हुई। इसलिए एक कारण यह है कि एकादशी के दिन चावल नहीं करना चाहिए। दूसरा, चावल के अंदर जल तत्व अधिक होता है। जल तत्व अधिक होने से मन विचलित होता है क्योंकि चंद्रमा जल तत्व का कारक है। लेकिन एकादशी के व्रत में हमें भगवान की उपासना करनी है, उनके साथ बैठ करके उनका सानिध्य प्राप्त करना है, मंत्र जप करना है। लेकिन जब जल तत्व की प्रधानता शरीर में होगी तो मन विचलित होगा। दूसरी चीजें, तामसिक चीजों का भोजन ना करें। इस दिन मांस, लहसुन, प्याज और जितनी भी तीखे पदार्थ है, यानी ये जो भी आप भोजन करने जा रहे हैं उसमें तेल और चिकनाई और मिर्च मसाले का प्रयोग कदापि ना करें। ऐसा करने से साधना में व्यवधान होता है। तीसरी चीज, इस दिन बैगन का सेवन न करें, सेम का सेवन न करें, मूली का सेवन न करें। ये सब्जियों में जो तीन चीजें हैं, बैगन, सेम और मूली, इन तीन चीजों का सेवन ना करें।
चौथी क्या चीज है? द्विदल दाल, जैसे चावल है, साबुत मूंग है, चने की दाल है, इन दालों का सेवन एकादशी के दिन नहीं करना चाहिए। और पांचवी चीज, मांस और मदिरा और नशीली वस्तुएं, इन चीजों का प्रयोग एकादशी के दिन नहीं करना चाहिए। इन चीजों का प्रयोग करने से साधक को साधना में परेशानी होती है, व्यवधान आता है, साधना पूर्ण नहीं हो पाती है, भगवान के साथ जो चिंतन आप जोड़ना चाहते हैं वो चिंतन जोड़ नहीं पाता है। एकादशी का व्रत परम कल्याणकारी व्रत है। हम कहते हैं हर वैष्णव को पंद्रह दिन पर यह व्रत करना होता है, जिससे शरीर, वैज्ञानिक भी कहते हैं इस व्रत को करने से शरीर के अंदर फिल्ट्रेशन हो जाता है, शरीर के अंदर ताजगी आ जाती है, शरीर के अंदर कई बीमारियों से निजात मिल जाती है। ये वैज्ञानिकों ने भी सिद्ध करके दिखाया है। तो एकादशी के दिन आप इन पांच वस्तुओं का त्याग करें, भगवान कृष्ण का, भगवान नारायण का हरिनाम संकीर्तन करते हुए आनंद लें। जय श्री राधे।